बहुत सारे company, office, restaurant, industry में लड़की या महिला जॉब करती है और वहाँ पर किसी manager, employer या कोई in charge के द्वारा किसी लड़की या महिला को sexual harassment मतलब उसे गंदे नजर से देखना, छूना या फिर गंदी बाते करना, पौन दिखाना या फिर sexual favor में ये कहना कि अगर आप मेरे साथ ये तो मैं सुभम आज हम जानेंगे कि छेशा करने पर क्या कानून है, क्या सजा है और कौन से section लागू होते हैं, चलिए सुरू करते हैं IPC की धारा 354 के तहट दोसी पाय जाने पर 5 साल तक की कैद की सुजा का प्राबधान किया गया है, इसमें कम से कम एक साल तक के कैद का प्राबधान है इसे कॉगनिजेवल की केटेगरी में रखा गया है, यानि यह एक गैर जमानितिय संगे अपराद है, मतलब यह अपराद समझोता करने योग नहीं है section 354 में कई सब section जोड़े गये हैं, जैसे section 354A, section 354B, section 354C और section 354D section 354A, section 354A, part 1 में कहा गया है, कि अगर कोई सक्स, sexual nature के साथ, किसी महिला को छूता है, तो वो sexual nature conduct कहा जाएगा section 354A, part 2 में कहा गया है, कि अगर कोई सक्स, किसी लड़की या महिला से sexual nature का आगरह करता है, यानि कि मांग करता है, तो यह एक crime की केटेगरी में आएगा अगर कोई सक्स किसी महिला को उसकी मर्जी के बिना उसे पौन दिखाता है तो यह IPC धारा 354A Part 3 के तहट एक क्राइम होगा Section 354A Part 4 के तहट अगर कोई सक्स किसी महिला पर sexual comment करता है तो यह भी एक क्राइम होगा इन मामलों में एक साल से तीन साल तक के कैद का प्रोभिजन किया गया है इसे कोगनी जेवल की केटेगरी में रखा गया है यानि यह एक गैर जमानितीय संगे अपराद है मतलब यह अपराद समझोता करने योग नहीं है यानि महिला के सिकायत पर तुरंट पुलिस को संग्यान लेते हुए केस दर्ज करना परेगा और कानूनी कारेवाही करनी परेगी चलिए बात करते हैं IPC Section 354B के बारे में IPC Section 354B के तहट कानूनी प्रोविजन किया गया है कि अगर कोई सक्स किसी महिला के खिलाफ बल का पड़ियो करता है और अपने कपरे उतारने पर मजबूर करता है या अगर उकसाता है तो यह एक क्राइम होगा और यह मामला गैर जमानती अपराद की कैटेगरी में रखा गया है इस मामले में दोसी को कम से कम 3 साल तक और ज्यादा से ज्यादा 7 साल तक की सजा हो सकती है अगर कोई सक्स किसी महिला के प्राइबिट एक्ट या प्राइबिट मॉमेंट की तस्वीर लेता है या फिर उसे लोगों में फैलाता है ये IPC सेक्षन 354C के तहत आरोपी होगा पहली बार दोसी पाया जाने पर एक साल से तीन साल तक की सजा का प्रोविजन किया गया है चलिए बात करते हैं IPC सेक्षन 354D के बारे में किसी महिला या लड़की को उसकी मरजी के खिलाफ के बगएर कोई सक्स उसका पीछा करता है या उससे संपर्ख साधने की कोशिस करता है तो इस मामले में महिला की सिकायत पर IPC सेक्षन 354D के तहत केस दर्ज किये जाने का प् आए गया है एसीड अटेक के मामले में IPC की धारा 326A और 326B के तहत केस दर्ज होगा ज्यादा से ज्यादा इसमें उमर के तक का प्रोविजन किया गया है तो दोस्तों आपने इस वीडियो में जाना किसी महिला या लड़की के साथ छेचा करने पर क्या कानून है